लंबे समय से खेती में फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का प्रयोग बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। इस तरह उत्पादित होने वाली फ़सलों पर खतरनाक केमिकल्स का काफ़ी असर होता है और ये स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक साबित होता है। हालाँकि अब धीरे धीरे जैविक खेती का ट्रेंड बढ़ रहा है। ऑर्गेनिक फार्मिंग से किसानों को पारंपरिक खेती की अपेक्षा ज़्यादा फ़ायदा होता है और इससे पैदा होने वाली फ़सलें स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होती है। इतना ही नहीं, environment के लिए भी इस तरह की फार्मिंग बढ़िया मानी जाती है। इस बारे में विस्तार से जान लेते हैं। दोस्तों, पहले तो ये जानते हैं कि क्या होती है ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग खेती की वो विधि है जिसमें सिंथेटिक फर्टिलाइजर और कीटनाशकों का बेहद कम प्रयोग किया जाता है। इसमें ज़मीन की उर्वरा शक्ति को बनाए रखने के लिए फ़सल चक्र, हरी खाद, कंपोस्ट आदि का इस्तेमाल किया जाता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग में किसान कीटनाशकों और कृत्रिम उर्वरकों के साथ ऐसे केमिकल्स यूज़ नहीं करते जो पर्यावरण को नुकसान पहुंचाते हैं। साल उन्नीस सौ नब्बे के बाद विश्व में जैविक उत्पादों का मार्केट काफ़ी बढ़ गया है। दोस्तों, अगर सही विधि से ऑर्गेनिक खेती की बात की जाए तो ये एक एकड़ ज़मीन से एक साल में आठ से दस लाख की कमाई की जा सकती है। इस विधि में कम प्रयास और कम सामग्री की ज़रूरत होती है। सरकार भी ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देने के लिए कई तरह की योजनाएँ चला रही है, जिनका किसान फ़ायदा उठाकर ज़्यादा कमाई कर सकते हैं। जैविक खाद्य उत्पादन हेल्थ के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। इस तरह की खेती से पैदा हुए खाद्य पदार्थों में कीटनाशकों का असर कम होता है। इससे कई तरह की बीमारियाँ होने का खतरा टल जाता है। यही कारण है कि ऑर्गेनिक प्रोडक्ट का ट्रेंड तेज़ी से बढ़ रहा है। खाद्य उत्पादन की बात आती है तो जैविक खेती को व्यापक रूप से अधिक टिकाऊ विकल्प माना जाता है। पर्यावरण के लिए भी जैविक खेती फ़ायदेमंद होती है और इससे मिट्टी की गुणवत्ता बेहतर होती है। उर्वरक या कीटनाशक अपवाह से प्रदूषण कम होता है। जैविक खेती करने के लिए जैविक खाद या वर्मी कंपोस्ट खाद का प्रयोग किया जाता है, जिससे मिट्टी को वो जीवाणु मिल जाते हैं जो मिट्टी की सेहत को पोषण देकर फ़सल को ज़्यादा उपजाऊ बनाने का काम करते हैं। फ़सल और मिट्टी के अलावा जैविक खेती से मिलने वाली पैदावार भी स्वस्थ होती है। इससे किसानों को अच्छी आमदनी हो जाती है और पर्यावरण संतुलन बनाए रखने में मदद मिलती है। पशुपालन और जैविक खेती आपस में जुड़े हुए हैं, जहाँ खेतों में प्रयोग होने वाली जैविक खाद में पशुओं का गोबर और मूत्र ज़रूरी घटक होता है। वहीं पशुओं के आहार के रूप में खेतों से ही चारा मिल जाता है। ऐसे में खेती के साथ पशुपालन करके किसान जैविक खाद पर होने वाले खर्च को कम कर सकते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक खेती में बढ़ते रसायनों के इस्तेमाल से मिट्टी में प्रदूषण और किसानों पर खर्च का बोझ रहा है। वहीं जैविक खेती करने से कम खर्च में अच्छी पैदावार मिल जाती है और मिट्टी की सेहत बनाए रखने में काफ़ी मदद मिलती है। इसकी मदद से खेतों में पड़े जैविक कचरे का भी प्रबंधन हो जाता है और प्रदूषण को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने भी योजनाओं के ज़रिए आर्थिक अनुदान और किसानों के लिए ट्रेनिंग कार्यक्रम शुरू किए हैं। खेती में सिंचाई की अहम भूमिका होती है, लेकिन मिट्टी और फ़सलों में इस्तेमाल होने वाले रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशक ही मिट्टी से ज़्यादा पानी को सोख लेते हैं, जिसके कारण ज़मीन का जल स्तर गिर जाता है। लेकिन जैविक खेती की मदद से धरती में जल स्तर को बेहतर बनाने में मदद मिलती है। अभी तक इस वेबसाइट पर एक लाख बयालीस हजार दो सौ पाँच उत्पादों को पंजीकरण कराया गया है। इसके लिए सात हजार सात सौ तिरसठ खरीदारों ने इस वेबसाइट से जैविक उत्पाद खरीदने में रुचि दिखाई है। जैविक उत्पाद का पचहत्तर आपूर्तिकर्ता ने भी पंजीकरण करवाया है। आप भी अपने जैविक उत्पाद बेचने के लिए यहाँ पंजीयन करा सकते हैं। देश के किसी भी राज्य के किसान इस योजना का लाभ उठा सकते हैं।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे और अपडेट के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।